देखिए भारत एट नाइन कावेंद्र चौहान के साथ कि मुझे कोई सीरस्टी लेने को तयार क्यों नहीं है पहली लहर में हम आसानी से जीते दूसरी लहर में घायल हुए तीसरी लहर दर्वाजे पर खड़ी है और हम मनाली में खड़े कुछ दिन पहले अस्पताल में बैट ढून रहे थे अब होटल में बैट ढून रहे है कुछ दिनों पहले दवाई ढून रहे थे अब ब्रांड की दारू ढून रहे है कुछ दिन पहले जरा सांस अटक जाने पर मारे घबराहट के जान निकल जाती थी अब सांस अटक जाये तो बस ठंडा पानी पी कर काम चला लेते हैं, कुछ दिन पहले तक स्टीम लेते थे, अब बाइकों और कारों से स्टीम निकाल रहे हैं, शहरी हैं, घूम रहे हैं, आज उत्रपरदेश में 1576 के लगबग कोरोना केसिस एक्टिव हैं, 46 जिलों में एक भी केस नहीं मिला है, चार लोगों की मौत हुई है बस, और सरकारे सीना तान कर कहती हैं, इतने लाख टेस्ट कर दिए, इतने लाख टेस्ट कर दिए, मानो ये सुनके तो कोरोना खुट डरेगा, सहमेगा, घबराएगा, थर-थराएगा और भाग जाएगा, खैर अगर जनता को भी ऐसा ही लगता है, तो जलसा कर ले, रोज क खाम कर लें, अब तो मौसम भी सुहाना है, खूब घूम, मजा कर लें। वैसे कुछ मिनिट का वक्त हो, तो ये रिपोर्ट जरूर देख लें। संक्रमन के आपडू और डेथ रेट यानी मृत्यू दर का विशलेशर करते रहे हैं। तीसरी लहर रफतार पकड़ सकती है। तीसरी लहर को काबू में रखने के लिए लोगों को सोशल डिस्टेंसिंग, सैनिटाइजेशन, मास्क पहनना और वैक्सिनेशन जैसे प्रोटोकॉल का हरहाल में पालन करना होगा। कोविड के बढ़ने घटने के मैट्रिक्स को कैलकूलेट करने के लिए श्रीवास्तव ने 24 घंटों में कोरूना से मौतों और उसी अवधी में नए अक्टिव केस का अनुपात लिया। नए केस के मुकाबले ठीक होने वालों की संख्या जादा रहने पर यह अनुपात निगेटिव रहता है। अनुकूल स्तिथी तब आती है जब डेली डेथ लोड कम या निगेटिव होता है। सावधान रहने की जरूरत है। कोरुना खत्म नहीं हुआ है। हाला कि बाजारों और हेल स्टेशनों पर जिस तरह भीड जुट रही है उससे लगता है कि लोग मान रही है कि कोरुना खत्म हो गया है। लोगों ने अगर यह रवया नहीं बदला तो पावंदियों में दी भी धील को वापस लिया जा सकता है। वहीं देश में डॉक्टरों की सबसे बड़ी संस्था इंडियन मेडिकल एसोसियेशन ने केंद्र और राजे सरकारों से कोरुना की तीसरी लहर की चेतावनी के बीच खिलाफ धील ना देने की अपील की है। इसके साथ ही आयमे ने कह है कि देश के कई हिस्सों में जिस तरह से लोग और अथारिटीज ने साथधानिया बरतनी कम कर दी हैं उसे देख कर दुख होता है। तो दर्शकों पहली बार जब कोरुना आया अंजान था लेकिन हमने मजबूती के साथ ये लड़ाई लड़ी और लगभग लगभग जी पने साथ और बड़ा है थे भारत में 8,932 किलो मिटर दूर ये भारत से डिस्टेंस जो है इंडिया टू इंडोनेशीया बता था गाता हूं। इंडोनेशिया में कहर बरपा हुआ है इस छोटे से देश में कोरुना मौत का दूसरा नाम बनकर तूट पढ़ा है। हजार से का तांडव विक्राल हो रहा है अब खत्रा खुद समझ लीजिए अपने बाकी कामों पर भी ध्यान दीजिए लेकिन कोरोना के हलके में मत लीजिए जैसे मिलें जहां मिलें वैक्सीन जरूर लगवा लीजिए ध्यान से बाकी कल एक बार फिर मुलाकात होगी आपसे और किसी अन्य मुद्दे पर खुब बात होगी तब तक देश और दुनिया की तमाम बड़ी खबरों के लिए आप बने रहेगा नियूज वाल इंडिया के साथ धन्यवादी